उदाहरण चार, समीकरण x ऋण सात बराबर तीन को हल कीजिए। हम उदाहरण चार का हल देख रहे हैं। प्रश्न में हमें एक समीकरण दिया गया है x ऋण सात बराबर तीन, जिसे हल करना है। इसको हल करने के लिए हम समीकरण के जो गुणधर्म हमारे पास हैं, समता के जो हमारे पास नियम है, उनकी सहायता ले सकते हैं। तो हम कहेंगे x ऋण सात, इसमें हम जब समानता के चार नियम का पालन करेंगे तो हम कह सकते हैं कि हम दोनों पक्षों में सात को जोड़ रहे हैं। हमने यहाँ पर समानता के नियम का पालन किया है और इसके बाद जो हल प्राप्त होगा तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास ऋण सात और धन सात है, तो ये हो जाएगा x धन शून्य बराबर सात धन तीन हो जाएगा दस। तो हमें क्या मिला, x का मान मिल गया दस और इस प्रकार यह समीकरण हल हुआ। उदाहरण पाँच, समीकरण तीन एक्स धन पाँच बराबर चौदह को हल कीजिए। हम उदाहरण पाँच का हल देख रहे हैं। उदाहरण पाँच में हमारे पास प्रश्न में एक समीकरण दिया हुआ है, वह समीकरण है तीन एक्स धन पाँच बराबर चौदह, जिसे हमें हल करना है। इसको हल करने के लिए भी हम समानता के नियम का पालन करेंगे, उसकी सहायता से हम इसे हल करेंगे। तो हम पहले ले लेते हैं तीन एक्स धन पाँच और अब समानता के नियम के दूसरे नियम से इसमें हम दोनों पक्षों में पाँच को घटा रहे हैं। जब हम इसे हल करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, तीन एक्स धन धन पाँच और ऋण पाँच से शून्य और चौदह ऋण पाँच से हमें मिलेगा नौ। तो तीन एक्स बराबर हमें मिला नौ और पुनः दोनों पक्षों में हम अब क्या करेंगे, तीन का भाग दे देंगे, तो मिलेगा तीन एक्स बटे तीन बराबर नौ बटे तीन। यहाँ भी हमने समानता के नियम का चौथे का पालन किया है और इससे हमें जो फाइनल वैल्यू मिलेगी वो हो जाएगी, देखिए तीन से तीन, तीन के पहाड़े से हम इसे काट सकते हैं और तीन के पहाड़े से यहाँ भी हम काटेंगे तो हमें मिलेगा तीन तिया नौ। तो प्राप्त हो रहा है x बराबर तीन। इस प्रकार इस समीकरण से हमें x का मान तीन प्राप्त हुआ।
उदाहरण छः, समीकरण चार एक्स धन पाँच पूरे के बटे तीन बराबर पंद्रह को हल कीजिए। हम उदाहरण छः का हल देख रहे हैं। उदाहरण छः में हमें समीकरण दिया हुआ है चार एक्स धन पाँच बटे तीन बराबर पंद्रह। इस समीकरण को हमें हल करना है। इसके लिए समानता के नियमों का हम पालन करते हुए उसकी सहायता से इसे हल करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें करना क्या पड़ेगा, हम दोनों पक्षों में तीन का गुणा करेंगे। ये कहाँ से प्राप्त हो रहा है हमें? समानता के नियम से, के नियम तीन से। ठीक है, अब देखिए इसे थोड़ा हल कर ले हम, तो हमें क्या मिलेगा, चार एक्स धन पाँच, क्योंकि तीन जो है वो तीन के पहाड़े से हमने इसे काट दिया है, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, और इस तरफ हमें क्या मिल रहा है, पंद्रह तिया पैंतालीस। चलिए अब पुनः हम समानता के नियम दूसरे का पालन करेंगे और फिर हम करेंगे चार एक्स धन पाँच और दोनों पक्षों में पाँच को घटा देंगे। कहाँ से आया ये? समानता के नियम दो से। चलिए अब हम उदाहरण छः के हल का आगे देखते हैं और हमें प्राप्त हो जाएगा, अगला जो पद होगा वो होगा चार एक्स बराबर चालीस। क्योंकि पाँच से पाँच घट गया तो वहाँ ज़ीरो प्राप्त हुआ और पैंतालीस में से जब हमने पाँच को घटाया तो हमें चालीस प्राप्त हो गया है। अगला पद चार एक्स और बराबर चालीस में हमें दोनों पक्षों में क्या करना होगा, चार से भाग देना होगा। कौन से नियम से? समानता के चौथे नियम से, नियम चार से। तो अब हम देखेंगे कि हमें हल करने पर क्या मिल रहा है। चार के पहाड़े से इसे काटिए, चार एकम चार, चार एकम चार, और ये भी चार के पहाड़े से हल होगा तो हमें यहाँ प्राप्त होगा दस। x का मान हो गया दस। तो इस समीकरण से हमें x का कितना मान प्राप्त हुआ है, दस। इस प्रकार समीकरण हल हुआ।